नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका फिर से स्वागत करता हूं अपने चैनल Ravi Tech Studio में। तो दोस्तों, आज एक महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन आ रही है regarding the Indian security system. DRDO ने सक्सेसफुली आकाश मिसाइल का अपडेटेड वर्जन टेस्ट फायर किया है आज के दिन इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज चांदीपुर से। ये आकाश सीरीज की ही अपडेटेड वर्जन मिसाइल है। इससे पहले 22 जुलाई 2021 को रिसेंटली में ही आकाश ने न्यू डीआरडीओ ने आकाश की न्यू जनरेशन मिसाइल का भी टेस्ट किया था, जो कि सक्सेसफुल रहा। इस टेस्ट में जो कि जुलाई में हुआ था, उसमें आकाश मिसाइल ने 60 किलोमीटर की रेंज में, 30 से लेके 60 किलोमीटर की रेंज में इंटरसेप्ट करके एरियल व्हीकल को, अनमैन्ड एरियल व्हीकल को टारगेट करके डिस्ट्रॉय किया था। इसी का ही अपडेटेड वर्जन आज के दिन, that is on twenty seventh of September test किया गया, जिसमें कि मिसाइल ने 30 से लेके 50 किलोमीटर की रेंज में अनमैन्ड एरियल व्हीकल को इंटरसेप्ट करके हिट किया और डिस्ट्रॉय किया। तो ये जो आकाश मिसाइल है, ये अपने आप में ही बहुत ही कैपेबल है। इसको हम कहते हैं medium range surface to air missile. तो इसकी जो रेंज है वो है 30 से लेके 50 किलोमीटर की रेंज में ये किसी भी अनमैन्ड एरियल व्हीकल, चाहे वो एयरक्राफ्ट हो या सरफेस टू एयर मिसाइल हो या फिर कोई बैलिस्टिक मिसाइल भी हो, उसको ये इंटरसेप्ट करके हिट कर सकता है, इतना कैपेबल है। और speed at which it it moves basically is Mach twenty two point five, उतनी स्पीड में जो अपना स्पीड ऑफ साउंड है उसका ढाई गुना स्पीड से ये ट्रेवल करके इंटरसेप्ट करके टारगेट को डिस्ट्रॉय कर सकता है। ये कैपेबिलिटी है आकाश मिसाइल की। तो आकाश का ये अपडेटेड वर्जन है, क्योंकि इसका जो टेस्टिंग ये किया जा रहा है specially for Indian armed forces. जैसा कि इंडियन आर्मी ने इसको, इसकी दो रेजिमेंट को इंडक्ट करने का फैसला किया था इन द ईयर ऑफ 2015। तो 2016 में उसका यूजर ट्रायल किया गया था इंडियन आर्मी के द्वारा और उसमें कुछ खामियां पाई गई जिसको दोबारा से अपडेट किया गया और रिसेंटली में 2018 में उनकी टू रेजिमेंट की डिलीवरी उनको दी गई और टू एक्टिव रेजिमेंट आज हैं इंडियन आर्मी के पास। इसके अलावा इंडियन एयरफोर्स भी आकाश मिसाइल का यूज कर रही है, उनके पास में 13 स्क्वाड्रन है। आपकी इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं, एक स्क्वाड्रन में 8 रॉकेट लॉन्चर और 125 मिसाइल होती है। तो ऐसे मिला के total 13 squadron at present Indian air force में एक्टिव है आकाश की। इसके अलावा 3 मोर स्क्वाड्रन का उनने ऑर्डर दिया है। और इंडियन आर्मी ने रिसेंटली में 2019 में और 2 रेजिमेंट्स का ऑर्डर दिया है आकाश मिसाइल का पार्टिकुलरली। तो ये इतनी कैपेबल है, अगर आज की डेट में माना जाए तो आज जैसे जो हालात बन रहे हैं लद्दाख एलएसी पे, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे, तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे भी आकाश को तैनात किया गया है। इसके अलावा जैसलमेर जो कि राजस्थान बॉर्डर है, we are sharing with Pakistan, तो ये वहाँ पे भी रखी गई है। तो जो आकाश मिसाइल का अगर डेवलपमेंट देखें तो इसको डेवलप किया डीआरडीओ हैदराबाद ने, इसको जो प्रोड्यूस किया गया जैसे कि मैन्युफैक्चर और प्रोड्यूस किया गया भारत डायनामिक लिमिटेड ने। और इसके अंदर जो हम यूज कर रहे हैं सर्विलांस रडार, जिसे हम कहते हैं surveillance and fire control radar, tactical and इसका जो कमांड सेंटर है अलॉन्ग विद जो uh, इसका लॉन्चर है वो डेवलप किया गया था भारत इलेक्ट्रॉनिक्स द्वारा और Tata power static strategic engineering division और एल एन टी। तो ये सारी छोटी छोटी कंपनियां हैं, उनने एक कंबाइंड एफर्ट करके इनके जो सब सिस्टम्स हैं उनको डेवलप किया। और इसमें मेन कंट्रीब्यूटर है डीआरडीओ। डीआरडीओ ने इसकी डिज़ाइन डेवलप की और इसको जो मैन्युफैक्चर और प्रोड्यूस किया गया वो भारत डायनेमिक लिमिटेड द्वारा किया गया। तो इसकी जो शुरुआत है इस इस सीरीज की, ये नाइन्टीज़ में रख गई थी। 91 से ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था। इन द ईयर ऑफ 2012 इसके जो टेस्ट स्टार्ट हो गए, फिर यूजर ट्रायल हुए इंडियन Armed Forces में इसका इंडक्शन के लिए। तो 2015 में ये पूरी तरह से तैयार हो गई थी और it was propose to you know be inducted by Indian Air Force and Indian Army and finally Indian Army ने 2016 में इसका इंडक्शन कर लिया और इंडियन एयरफोर्स में ये एक्टिव है 2017 से। 2017 से 2021 तक उनके पास 13 स्क्वाड्रन हैं, तीन मोर स्क्वाड्रन हैं जो कि बाई 2023 और 24 एक्टिव हो जाएंगे। इसके अलावा कई सारे बाहर की कंट्रियां भी इंटरेस्टेड हैं इस आकाश मिसाइल को खरीदने के लिए। इसमें कि नेमली है फिलीपींस। फिलीपींस के साथ में इंडिया ने अभी रिसेंटली एक एमओयू साइन किया है, फिलीपींस ने ही साइन किया है एक डिफेंस एग्रीमेंट। उसके अंतर्गत वो इंडिया से कई सारे डिफेंस इक्विपमेंट्स खरीद रहा है along with the Akash missile. Philippines हैं और इसके अलावा कई और छोटी कंट्रियां हैं जिनके नाम आ रहे हैं इसमें। Even Vietnam is also interested to buy this Akash missile defence system. तो ये अपने आप में बहुत ही you know portable kind की मिसाइल है जो कि ईजिली कहीं से भी लॉन्च हो सकती है। और इसकी मार्ग क्षमता आप देखो, from the earth it can go up to 18 kilometre altitude. So from mean sea level से 18 किलोमीटर की एल्टीट्यूड के बीच में अगर कोई भी एरियल व्हीकल अगर इंडियन एयर स्पेस में आता है तो उसको ये ईजिली इंटरसेप्ट करके हिट कर सकती है। इससे ना तो बैलिस्टिक मिसाइल बच सकती है। तो आप देखते हो बैलिस्टिक मिसाइल जो यूजुअली हम कहते हैं कि बहुत ही ज़्यादा फास्टर ट्रेवल करती हैं, जिनकी जो स्पीड रेंज होती है वो मार्क थ्री से स्टार्ट होकर मार्क सेवन तक जाती है। जैसे कि अभी रिसेंटली में इंडिया ने अग्नि फाइव का भी you know जो टेस्ट करने जा रहा है, जिसका बोला जा रहा था कि 22 और 23 सितंबर के बीच में होगा, जो कि थोड़ा सा डिले हो गया है। इस पर बहुत सारा कंट्रोवर्सी भी हुई थी, तो अभी वो थोड़ा डिले हो गया है। तो वो भी अपनी एक inter inter what we say ICBM intercontinental ballistic missile है, जिसकी जो स्पीड है वो मार्क फाइव से ऊपर है और उसकी जो रेंज है फाइव थाउजेंड किलोमीटर है, जिसकी वजह से वर्ल्ड के सारे जो कंट्री हैं, जो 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 हमारे you know competitor हैं एट प्रेजेंट में, उनको सारा आपत्ति हो रही है, क्योंकि सारी जो उनकी बाउंड्री है वो उसकी जद के अंदर आ जाएगी अग्नि फाइव के, उतनी कैपेबल है। तो ये जो आकाश मिसाइल है ये मीडियम रेंज की है, तो इसका रेंज जो है पचास तीस से लेकर पचास किलोमीटर की रेंज के अंदर अंदर ही ये इंटरसेप्ट करके टारगेट कर सकती है किसी भी अनमैन्ड एरियल व्हीकल और तुम्हारा एयरक्राफ्ट जो भी आ जाए, मिसाइल को भी इसकी इसकी बाउंड्री जो इसका पेरीफेरी है तीस से पचास किलोमीटर की रेंज में अगर आता है तो वो बच के नहीं जाएगा। इतनी एक्यूरेट है इसकी जो हिटिंग पावर है, जो इंटरसेप्ट करके टारगेट करने की जो पावर है वो अल्टीमेट है इस आकाश मिसाइल के अंदर में। और इसका जो अपडेशन हुआ है, जैसे न्यू जनरेशन, जो आकाश न्यू जनरेशन का लॉन्चिंग हुआ था recently on twenty second of July, उससे बेटर जो अप्रूव्ड वर्जन आया है वो ये है जो कि आज लॉन्च हुआ है, ट्वेंटी सेवेंथ में इसकी टेस्टिंग हो गई है। अब ये finally Indian armed forces में you know तैनात हो जाएगा। ऑलरेडी ये तैनात है, इसके earlier version already working condition में है, पर ये अपडेटेड वर्जन आया है जिसकी मारक क्षमता को थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है और इसकी जो जो नेविगेशन सिस्टम है और जो इंटरसेप्ट करने का सिस्टम है उसको भी इम्प्रूव किया गया है। तो ओवरऑल मैं कहूँ कि डिफेंस के फील्ड में ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। और इसी के साथ ही डीआरडीओ के हेड ने बोल भी दिया था, अभी जेएनयू में रिसेंटली वो किसी प्रोग्राम में गए थे, वहाँ उन्होंने कहा था कि हम इंडिया आत्मनिर्भर हो चुका है मिसाइल टेक्नोलॉजी डेवलप करने में। तो इंडिया जो आने वाले समय में ये बहुत बड़ा you know exporter होगा मिसाइल डिफेंस सिस्टम का, जो कि बाहर के कंट्रियाँ कंट्री you know यहाँ से खरीद सकते हैं। वो ऑलरेडी कुछ कंट्री इंटरेस्टेड हैं, इसके अलावा कई सारे और कंट्री हैं जो यहाँ से ये आकाश मिसाइल को खरीदेंगे। इसके अलावा जो अभी करंट जो चल रहे हैं you know projects, उसमें है निर्भय मिसाइल जो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा कैपेबल है, इसकी स्पीड है मार्क नंबर 4.5 हंड्रेड है वो। और ब्रह्मोस जो कि कंबाइंड वेंचर से बनाया गया है रशिया एंड यूएसए, रशिया एंड इंडिया, जो अपने आप में बहुत ही नो सुपर कैपेबल है, जिसकी जो हाईएस्ट रेंज है वो मार्क सेवन है, जो स्पीड ऑफ साउंड से सात गुना स्पीड से मतलब भाग सकती है और इंटरसेप्ट करके किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल और किसी एरियल व्हीकल को टारगेट कर सकती है, डिस्ट्रॉय कर सकती है। तो इतनी ये जो हाई एंड जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है उस पर अभी इंडिया काम कर रहा है। और आने वाले समय में आ, मैं अगर कहना चाहूँगा तो आने वाले पाँच या छः साल में we will be capable enough uh, to supply this kind of you know defense systems to the uh, rest of the world. तो मिसाइल सिस्टम में इंडिया कंप्लीटली आत्मनिर्भर हो चुका है। जैसे अगर स्पेस फील्ड में हम बात करें तो आईएसआरओ जैसे पीएसएलवी और लॉन्चिंग व्हीकल जितने भी हैं जिनसे हम स्पेस एक्सप्लोरेशन करने हैं करते हैं, उसमें हम कैपेबल हैं। We we are having skill and we will be the you know what is a biggest exporter exporter to the world in the coming years. Similarly, missile system में DRDO is doing very good and uh, they have proved their mettle and uh, at present हम कहें कि हम आत्मनिर्भर हो चुके हैं मिसाइल टेक्नोलॉजी में। We are having from short range to the long range missiles advance system with us. So long range की बात करें उसमें अग्नि सीरीज आ जाती है, मीडियम रेंज में अपनी आकाश है, इसके बाद निर्भय है, ब्रह्मोस में, ये सारी जो मिसाइल हैं वो मीडियम रेंज में, ऐसे वाली छोटी जो पृथ्वी और जितनी भी और भी मिसाइल हैं वो शॉर्ट रेंज में आ जाती हैं। तो हमारे पास अब शायद सब तरह की मिसाइल सिस्टम डेवलप हो चुका है। तो दोस्तों ये बहुत ग्रेट न्यूज़ है इंडिया के लिए। India is doing a remarkably good in the in the area of security, right, securing its border. तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलता हूं अगले वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय भारत, वंदे मातरम।